पोपा गंज का यह रेलवे स्टेशन है और बगल में बगल में बलाक है और यहीं पे आप देख सकते हैं एक बागीचा का एक पीड़ है और बगल में बलाक का जो है मुख्य मार्ग जो है यह गेट है और यहीं पे एक ब्यक्ति है जो घोसी का रहने वाला है और मांगने खान आप प्रसाशन भी आगई है और देखने के लिए जहां पर काफी यांद भीड और क्याना सा करता था? अर उसने वही बीडी बीडी पीता था, गांजा पीता था और हम गया के माहने के लिए इस फाइसा ली आगा भी शुर्वे आप में बोला दे जारा महूं मैं जा रहा हूँ तो बोलता में भी जाओ गहर पे तो मैं बोला थीक है जा ले जाना तो यह इंडेक्शन जो पड़े हैं तुम ही लोग लगा के फेंका है जो यह आप इसको बोला चले जाना में बोला ठीक है चले जाता है और इसने पहले भी तीन चा टाइम जहर खाया था अब भी एक महने पहले जहर खाया था इसने उत्ति इसके मा बाता रहता है यह जाता रहताम ठाएमाने दोस लोग बटा रहतें फिर से बच अब है क्या पता से खाके आया था क्या करके आया ता आके इदरि वो लो लग गया नहीं यहाँ तक हो Teile तो इन्जेक्शन इन्जेक्शन ही लगाता था तुम कभी नहीं लाए को पागज में नहीं खरते हैं तो यहां पर कैसे आया है अधर पीने आता था वो नसा करता था यह अगिदिताता यहीं तो ही कि मिलता था कहां से मैं अच्पी लेकर ता चाहिए अधर लेकर आता था जत जानते और लेकर आता था ना था कि शाट अधर के बैचता भी था यह सिर्फ पीता था कि तुमारा क्या नाम है यहां को तो कर दो सुब्सक्त फूह दोड़ कर दो। आप 03 अब यह इसका जो दोस्त है सोनु राजभर जो है वह यहीं कोपागेंच के रहने वाला है कुड़ा बिन करके जो है पुड़ा बिनता है और यहीं रहता है इसी जगह और यह नस्या एविल का इंजेक्शन लगा के नस्या करता है यह बता रहा है कि यह कुरज उसका दोस्त है यह हमेसा अथा था वहाँ से गोसी से कल इंके आया था नशा किया नशा करने के वाद जो है बढ रहा हुआ हुआ हो और डोज हो गया उसीजस इसी मत्युआ क्बॉ तक कैसा अब इसका, गोपा शुल है? आप जानकारी गोसिज कराई जा रही है तर इसको पीम के लिए भेजा जा रहे है तर इसको पीम के लिए भेज़ा रहा है कि और इसे टीम मा की नमूरा एक अठा कर रही है